जय माता रानी दोस्तों, neeta vikram चैनल में आपका स्वागत है। माँ जगदम्बा के नाम का जयकारा लगाएं, कमेंट सेक्शन में जय माता रानी हर हर महादेव अवश्य लिखिए। दोस्तों, आज है 31 जुलाई 2021 की तारीख और शनिवार का दिन। सावन में अष्टमी का विशेष महत्व होता है। कल जो अष्टमी है इसे काला अष्टमी कहते हैं। इस दिन पे भोलेनाथ का भैरव रूप में पूजन अर्चन करने से भारी से भारी दुख तकलीफ दूर होने लगती है। भोलेनाथ का भैरव रूप अपने आप में हर प्रकार के दुख और हर प्रकार के कष्टों को दूर कर देता है। जिसके जीवन में भी दुख या दुर्भाग्य है उसे इस दिन पे कुछ छोटे उपाय अवश्य करने चाहिए। इनके करने मात्र से जीवन के हर कष्ट दूर होने लगते हैं। जैसा कि इस बार अष्टमी की तिथि शनिवार के दिन आई है और शनि ग्रह ही अलग-अलग तरह के दुखों का कारण है। चाहे बीमारी हारी हो, धन दौलत संबंधी दिक्कतें हों या कोई भी दिक्कतें हों, शनि ग्रह के कारण जब हमें दुख की प्राप्ति होती है तो यह दुख लंबे समय तक हमारे जीवन में बना रहता है, क्योंकि शनि ग्रह बहुत धीमी गति से चलता है और एक राशि में ढाई वर्ष तक रहता है, इसलिए यह धीरे-धीरे जीवन में दुख देता रहता है। ऐसे में आपके जीवन के दुख और कष्टों को दूर करने के लिए आपको भगवान भोलेनाथ के काल भैरव रूप का पूजन करना चाहिए। अब आप यदि काल भैरव रूप का सीधे-सीधे पूजन नहीं कर सकते तो एक दो छोटे-छोटे से मैं आपको उपाय बता रही हूँ, वो आप ज़रूर कर लें। जैसे कि आप एक पेपर ले लें, पेपर पे पूरा राम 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 ऐसा लिख लें और इस पेपर को जला दें। इस पेपर की आप भस्म बना लें। जो भस्म या राख होती है ये अपने आप में शनि ग्रह के समान होती है। और कल अष्टमी है जिसे कि हम काला अष्टमी कहते हैं। ऐसे में शिवजी के शिवलिंग पे राम नाम की ये भस्म आप चढ़ाएंगे तो आपके जीवन के जो दुख हैं, जो कष्ट हैं, वो दूर होने लगेंगे। इस उपाय को आप कल के दिन कर सकते हैं और कल के दिन से शुरू करके लंबे समय तक भी इस उपाय को आप कर सकते हैं। देखिए, राम नाम अपने आप में कल्याणकारी होता है, तो आप अपनी जिस भी इच्छा से, जिस भी दुख को दूर करने के लिए इस उपाय को करेंगे, आपको बहुत फ़ायदा होगा और आपके जीवन के कष्ट दूर होने लगेंगे।
आपको भस्म बनाना बहुत आसान है। साथ ही साथ जिन लोगों के जीवन में विवाह की दिक्कत है उनके लिए एक और विशेष उपाय है, फूलों को सुखा लें और सूखे हुए फूलों को जला के आप उनकी भस्म बनाएं। दोस्तों, जब भी आप भस्म बनाएं एक बात का याद रखें कि भस्म को थोड़ा छान लें। कभी भी हमें ऐसी भस्म जिसमें दाने हों या फिर कुछ कचरा हो वो भोलेनाथ पे अर्पित नहीं करनी है। जिनके जीवन में दुख कष्ट हैं उन्हें फूलों से बनी हुई भस्म भोलेनाथ पे चढ़ाने मात्र से जीवन के बहुत दुख बहुत कष्ट दूर हो जाते हैं। जो लोग चाहते हैं उनके जीवन में हर प्रकार का सुख आ जाए, हर प्रकार का सौभाग्य बढ़ने लगे, उन्हें कामधेनु गाय यानी गाय के गोबर से बनी हुई भस्म का प्रयोग करना चाहिए। गाय के गोबर की बनी हुई भस्म आप जब भोलेनाथ को अर्पित करते हैं तो ये हर प्रकार से आपका कल्याण करती है। भोलेनाथ को भस्म का श्रृंगार बहुत पसंद है, तो आप उनका जो नियमित पूजन अभिषेक कर रहे हैं उसके बाद आपकी जैसी भी जीवन में इस समय की स्थिति हो उसके अनुरूप आप उन्हें भस्म चढ़ाएं। देखिएगा आपको बहुत जल्दी इन उपायों का असर देखने मिलेगा। भोलेनाथ आपकी दुख और कष्टों से रक्षा करेंगे। जब आप भोलेनाथ का पूजन करें तो आप उनके ऊपर भस्म चढ़ाएं और उसके बाद आप वहाँ पे थोड़े काले उड़द के दाने रख लें। दोस्तों, काली उड़द के जो दाने होते हैं ये भी आपके ऊपर क्या जो भी परेशानी है, दुख तकलीफ़ है, इसको दूर करने में मदद करती है। जिन लोगों को कोई भी बहुत कष्ट हो, किसी भी चीज़ से आप दुखी रहते हैं, आप काली उड़द के 108 दाने प्रतिदिन भोलेनाथ का मंत्र जाप करते हुए निकालते जाएं और जब हफ्ते 15 दिन ऐसे समय बीत जाए तब इन काली उड़द के दानों में और दाल मिला के इस दाल का दान कर दें। देखिएगा आपके जीवन से दुख और कष्ट दूर होने लगेंगे। आपको भोलेनाथ के ओम रुद्राय नमः इस मंत्र को करते हुए काली उड़द के दाने भोलेनाथ पे चढ़ाने चाहिए और इन चीज़ों का आपको किसी भी काम करने वाले व्यक्ति को दान देना चाहिए। इस प्रकार से आप दान पुण्य करेंगे तो आपके जीवन के जो कष्ट हैं, जो तकलीफ़ें हैं, वो दूर होने लगेंगी। दोस्तों, जीवन में जिन लोगों को बहुत ज़्यादा शारीरिक तकलीफ़ होती है उन्हें हमेशा भोलेनाथ का महामृत्युंजय मंत्र पढ़ना चाहिए। महामृत्युंजय मंत्र पढ़ने की तीन विधियां होती हैं, जिसके विषय में विस्तार से आगे आने वाली वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगी। परंतु जब भी हम गायत्री मंत्र के साथ भोलेनाथ का मंत्र पढ़ते हैं तो उसका हमें विशेष फल प्राप्त होता है। या आप होम जूम सह संपुट लगा के भी आप ये मंत्र पढ़ सकते हैं, इससे आपके जीवन के कष्ट दूर होने लगते हैं।
जैसा कि मैंने आपको बताया, शनि आपके जीवन में दुख और कष्टों का कारक है। शनि को शांत करने के लिए आप राहु केतु को भी शांत करने का प्रयास कर सकते हैं। कल है शनिवार का दिन, तो आप एक कार्य करिए, जो तंदूरी रोटी होती हैं, आठ तंदूरी रोटी ले लीजिए। क्या करिए आप, आठ तंदूरी रोटी लीजिए और उनके ऊपर थोड़ा सा मीठा रखिए और ये रोटी आप कुत्तों को खिलाइए। भगवान भैरव के वाहन श्वान यानी कुत्ते होते हैं। भगवान भैरव आपके जीवन से दुख तकलीफ़ें दूर करें, इसके लिए आप भगवान का ध्यान करें और काशी विश्वनाथ का नाम आप प्रतिदिन लिया करिए। जो लोग जीवन में बहुत दुख को पाते हैं उन्हें हमेशा काशी विश्वनाथ भगवान की जय इस प्रकार से स्मरण करना चाहिए, क्योंकि काशी में जाके ही जो भैरव हैं उन्होंने मुक्ति को प्राप्त करा था। काशी के कारण ही शनि के जीवन के दुख दूर हुए थे। आप सबको शनि भगवान के जीवन के कई प्रसंग पता होंगे। शनि भगवान के जीवन में भी नाना प्रकार के दुख आए, पर उनको दूर करने के लिए उन्होंने भोलेनाथ की भक्ति करी और पूजन करा, जिससे उनके जीवन के दुख और कष्ट दूर हो गए। जो लोग भी अपने जीवन में दुखों से डरते नहीं हैं, सतत परिश्रम प्रयास करते हैं, उनके जीवन के दुख कष्ट भोलेनाथ हर लेते हैं और उन्हें जीवन में सुख और सौभाग्य की प्राप्ति अवश्य होती है। इसलिए प्रतिदिन अपने घर के भोलेनाथ का पूजन करते वक्त यदि आप बारह ज्योतिर्लिंगों का नाम लेते हैं। ये वीडियो दोस्तों मैंने पिछले साल बनाई थी, बहुत सारे लोगों ने इस उपाय को करा और बिना पूजा करे भी उन्हें बहुत लाभ मिला। जो लोग दिन में किसी भी समय एक समय ही सही बारह ज्योतिर्लिंग का नाम ले लेते हैं, उनके जीवन में ज्योति यानी प्रकाश आ जाती है, दुख का अंधकार दूर होने लगता है। तो आप भी अपने जीवन के दुख कष्टों को दूर करने के लिए भगवान भोलेनाथ के भैरव रूप का ध्यान करें और इस प्रकार से ये छोटे-छोटे उपाय करें। जो कुत्ते को आठ रोटी देने वाला उपाय है वो आप कल शनिवार से शुरू करें और कोशिश करें आगे आने वाले दस या ग्यारह शनिवार इस उपाय को आप नियमित करें। जब आप किसी चीज़ को नियमित करने लगते हैं तो जैसे जैसे आपका मन, कई लोग कुत्तों से बहुत डरते हैं तो आप समझ जाइए कि आपका शनि ग्रह बहुत कमज़ोर है, बहुत ख़राब है, क्योंकि आमतौर पे श्वान या कुत्ते भगवान भैरव का वाहन होते हैं और आप वहीं देखेंगे इसके विपरीत कुछ लोगों को बिल्कुल भी कुत्तों से डर नहीं लगता। तो आपको हमेशा कुत्तों को भोजन ज़रूर देना चाहिए, जिससे कि आपका शनि ग्रह अच्छा हो, मजबूत हो। राहु केतु जैसे दुष्ट ग्रह जो हमारे मनुष्यों के जीवन के कर्मों को खराब करने के लिए आते हैं, वो ग्रह भी आपको अच्छा फल दें।
अभी हाल ही के समय में मैंने आपको बहुत सारे वीडियोस दिए हैं, उन वीडियोस को आप ज़रूर जाके देखिए और अपने जीवन के दुखों का नाश करने के लिए मन में श्रद्धा और भक्ति के साथ आप अपने कर्मों को ज़रूर करिए। देखिएगा आगे आने वाले समय में जीवन के दुख तकलीफ अवश्य दूर होंगे। यदि आपको दोस्तों आज का वीडियो सुनने के बाद थोड़ा सा भी मोटिवेशन मिलता है और ऐसा लगता है कि भगवान आपकी मदद ज़रूर करेंगे, तो आप neeta vikram चैनल को सब्सक्राइब करें और और वीडियो देख के आप छोटे-छोटे उपाय करें जिससे आपके जीवन में सुख सौभाग्य बढ़े और आपके जीवन में आपको शुभ फलों की प्राप्ति हो। अगला वीडियो लेके आपसे जल्द ही मिलूंगी। जय माता रानी दोस्तों।